कुदरत का निजाम भी नहीं आया काम, पाकिस्तान का वर्ल्ड कप से काम तमाम। अफगानी भाइयों ने टीवी तोड़ किया डांस तो पाकिस्तान की अग्नि परीक्षा आज। एक मैच जीतकर अफगानी भाइयों ने बदल दिया वर्ल्ड कप का समीकरण। न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम की रुक गई धड़कन। ये पठान तो कमाल के निकले। इधर बिरयानी मांगती रही पाकिस्तानी टीम, उधर पानी पीकर ही मचा दिया तहलका। जिस टीम को दुनिया नहीं देती थी भाव, एक हिंदुस्तानी ने उसके भाव को अनमोल कर दिया। मैच जीतने के लिए ना तो प्रोटीन की जरूरत होती है, ना तो कार्ब्स की और ना ही बिरयानी की। पाकिस्तान के प्लेयर्स को ये बात कोई जाकर समझाए, अफगानी भाइयों को देखे। अफगानी भाइयों ने लगातार वर्ल्ड कप में चौथी जीत हासिल करते ही ये साबित कर दिया कि वो क्यों पाकिस्तान से बेहतर टीम है और एशिया की दूसरी सबसे पसंदीदा टीम। इसके बाद तो पॉइंट टेबल में आ गया अफगानिस्तान नाम का बवंडर, खतरे में चला गया न्यूजीलैंड का सफर और पाकिस्तान के अरमानों पर चुटकियों में पानी फिर गया, क्योंकि जिस कुदरत के निजाम के भरोसे पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान की टीम बैठी थी, वही उनका साथ छोड़ गया। एक जीतने कैसे पॉइंट टेबल में न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान जैसी तीन धाकड़ टीमों का गेम खराब कर दिया। यह समझने से पहले नीदरलैंड के खिलाफ अफगानिस्तान को मिली एक तरफा जीत का रिकैप देखिए। लेकिन उससे पहले हमारा आपसे एक सवाल है, आपके हिसाब से पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर रही है या अफगानिस्तान की टीम या फिर न्यूजीलैंड? टॉस जीतकर नीदरलैंड ने बल्लेबाजी करने का फैसला किया। शुरुआत बहुत खराब रही। पहली ओवर में नीदरलैंड का पहला विकेट गिरा, तब बोर्ड पर लगे थे सिर्फ तीन रन। तब ऐसा लगा कि नीदरलैंड का फैसला गलत साबित हो गया, लेकिन तभी मैक्स ओडाउड नाम का तूफान आया और देखते देखते रनों की रफ्तार हर ओवर साढ़े छह रन की हो गई। मैक्स ओडाउड और कॉलिन एक्रेमैन के बीच सत्तर रन की तूफानी साझेदारी हुई, लेकिन तभी हुई एक गलती ने तिहत्तर रन पर मैक्स ओडाउड को रन आउट करवा दिया। स्कोर बोर्ड पर लगे थे बयानवे रन, तब एक्रेमैन भी चलते बने। सत्तानवे रन होते होते नीदरलैंड की आधी टीम पवेलियन लौट चुकी थी। फिर तो एक सौ उन्यासी रन पर पूरी टीम ही लौट गई। ऐसा लगा कि घर जाने की बहुत जल्दी में थी नीदरलैंड की टीम। अफगानिस्तान के सिर्फ दो गेंदबाजों ने मिलकर पूरी नीदरलैंड की कमर तोड़ दी। मोहम्मद नबी ने करीब तीन की इकॉनमी से नौ ओवर में एक मैडन देकर सिर्फ अट्ठाईस रन लुटाए और विकेट लिए तीन, जबकि दूसरे छोर से नूर अहमद की गेंद भी कहर बरपा रही थी। नूर को दो विकेट मिले। एक सौ अस्सी रनों का पीछा करने आई अफगानिस्तान की शुरुआत कुछ खास नहीं रही और रहमानुल्लाह गुरबाज सिर्फ दस रन बनाकर वान बीक का शिकार बने। इब्राहिम जादरान भी जल्दी ही पवेलियन लौट गए। वांडर मरवे ने उन्हें अपना शिकार बनाया, लेकिन इसके बाद आए हशमतुल्लाह शाहिदी और अहमद शाह ने टीम की हार को जीत में बदल दिया। दोनों ने हाफ सेंचुरी लगाई तो रही सही कसर अट्ठाईस गेंदों में इकतीस रन बनाकर अजमतुल्लाह उमरजई ने पूरी कर दी। अफगानी टीम का इस वर्ल्ड कप में यह चौथी जीत थी, जिसमें से पाकिस्तान जैसी मजबूत टीम के खिलाफ एक जीत आई थी। लेकिन इस जीत के साथ ही अफगानिस्तान ने पॉइंट टेबल में खलबली मचा दी और पाकिस्तान की टेंशन बढ़ा दी। पाकिस्तान को सात मैचों में तीन में जीत मिली। इतने ही मैचों में अफगानिस्तान की चौथी जीत है और उसके आठ पॉइंट हो गए। अभी अफगानिस्तान पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर पर है, जबकि पाकिस्तान छठे नंबर पर। चौथे नंबर पर न्यूजीलैंड की टीम है और उसके भी आठ पॉइंट है। पाकिस्तान को अभी दो मुकाबले और खेलने हैं। चार नवंबर को उसकी टक्कर न्यूजीलैंड से होगी। इसके बाद ग्यारह नवंबर को इंग्लैंड से भिड़ेगी पाकिस्तान की टीम।
पाकिस्तान का नेट रन रेट अभी माइनस शून्य दशमलव शून्य दो चार है। टीम को सेमीफाइनल में पहुँचने की उम्मीद बनाए रखनी है तो अपने दोनों मुकाबले बड़े अंतर से जीतने होंगे, क्योंकि न्यूजीलैंड का नेट रन रेट प्लस शून्य दशमलव चार आठ चार है। अगर पाकिस्तान न्यूजीलैंड से हार जाता है तो सेमीफाइनल में पहुँचने की उम्मीद लगभग खत्म हो जाएगी। पाकिस्तान अगर न्यूजीलैंड को हरा भी देता है तो भी उसकी टेंशन खत्म नहीं होगी। पहले न्यूजीलैंड पर तिरासी रन या फिर पंद्रह ओवर रहते जीत हासिल करनी पड़ेगी। इससे वो न्यूजीलैंड से नेट रन रेट में आगे निकल पाएगा। इसके बाद उसे इंग्लैंड को भी हराना होगा। साथ ही उम्मीद करनी पड़ेगी कि न्यूजीलैंड अपने आखिरी मैच में श्रीलंका के खिलाफ हार जाए या फिर उसके जीत का अंतर काफ़ी छोटा हो। खैर, आपको क्या लगता है, सेमीफाइनल में पहुँचने वाली चौथी टीम कौन सी होगी, अफ़गानिस्तान की या पाकिस्तान की? हमें ज़रूर बताइएगा।